अंजलि की धूमधाम से शादी करवाने के बाद रमाकांत और बिमला कर्ज में डूब गए। रमाकांत बिमला के पास जाकर रोने लगे।
बिमला, एक बेटी की शादी करवाने के लिए हमें इतने पापड़ बेलने पड़े। दूसरी बेटी की शादी कैसे करवाएँगे हम लोग?
वही तो कर्ज चुकाते चुकाते पूरी ज़िंदगी निकल जाएगी। अंजलि की बहन पायल अभी कुंवारी है, वो जवान है और सुंदर भी, इसीलिए उन दोनों को चिंता होती रहती है। अंजलि भी परेशान है। मेरी शादी में दहेज देने के लिए पिताजी को सब कुछ खोना पड़ा। इन लोगों को कितना कुछ चाहिए था। पास के गाँव से रमेश और उसकी माँ जानकी जब अंजलि को देखने आए थे, उसी वक्त उन्होंने बता दिया था, देखिए, लड़की काली है, हमें ज़्यादा दहेज चाहिए। ये बोलकर जानकी ने रमाकांत के हाथों में एक लिस्ट थमा दिया। लेकिन एक लड़की का बाप करे भी तो क्या करे? उधर अंजलि को शादी का कोई शौक नहीं था, ना ही पायल को था। वो दोनों बहनें एक दूसरे के साथ खुश थे। बचपन से उन दोनों के पास एक तोता था। दोनों बहनें उस तोते से बहुत प्यार करते थे। हमारा तोता कितना सुंदर है है ना दीदी? हाँ बहन, बहुत सुंदर है, इसीलिए हम इससे इतना प्यार करते हैं। जब तेरी शादी हो जाएगी, तब तो ये तोता मेरा हो जाएगा। हट पगली, मैं शादी ही नहीं करूँगी। लेकिन अंजलि को शादी करनी ही पड़ी। रमाकांत ने दहेज के लिए अपने ज़मीन जायदाद गिरवी रख दिए, लोगों से पैसे भी उधार लिए। लेकिन शादी वाले दिन सुबह वो तोता अचानक से मर गया। अंजलि रो पड़ी। हे भगवान, ये क्या हो गया? मेरा प्यारा तोता। माँ माँ, ये ज़रूर कोई अपशगुन है। दीदी की शादी मत करवाइए। हाँ माँ, मुझे वो लोग पसंद नहीं है। नहीं बेटा, शादी तो होनी ही है। कितनी मुश्किल से दहेज का इंतज़ाम किया है तुम्हारे पिताजी ने। और इसी तरह शादी हो गई। अंजलि रोते हुए विदा हो गई और ससुराल चली गई। अगले दिन सुबह से अंजलि के ऊपर अत्याचार शुरू हो गए। काली लड़की को बहू बनाकर लाई हूँ, हमें तो और ज़्यादा दहेज चाहिए था।
हाँ माँ, लेकिन इसके गरीब मजदूर बाप से मांग भी नहीं पाए। आखिर हम भी तो इंसान हैं।
हाँ इसीलिए उसकी भरपाई तू करेगी करमचली, समझ गई? घर में दो नौकर थे। जानकी ने दोनों को काम से हटा दिया और सारा काम अंजलि के कंधे पर थमा दिया। अंजलि काम करते करते थक गई। रुकने पर रमेश और जानकी दोनों मिलकर अंजलि को मारने लगे। अंजलि सब कुछ चुपचाप सहने लगी। उधर रमाकांत के घर के बाहर लोगों की लाइन लग गई।
ए रमाकांत, कब देगा पैसा?
हाँ हाँ हमारा पैसा लेकर भी बैठा हुआ है। बुढ़ा, पैसे क्या पेड़ पर उगते हैं?
रमाकांत ने रोते हुए कहा,
<laughs> दे दूँगा साहब, बस थोड़ा समय दे दीजिए। अरे तेरे खुद के हाथों में ज़्यादा समय नहीं है। हमारे पैसे नहीं दिए ना तो इस दुनिया से गायब कर दूँगा, समझ लेना।
रमाकांत डर गया और रात को उसे हार्ट अटैक आ गया। उसका देहांत हो गया और उसी शोक में रोते हुए बिमला भी इस दुनिया से चल बसी। उधर अंजलि को जब खबर मिली तो वो अंदर से टूट गई।
माँ जी, मेरे माँ बापू मर गए। मैं एक बार गाँव जाऊँ, उन्हें एक बार देखकर चली आऊँगी। <laughs> नहीं नहीं, घर का काम कौन करेगा? जाओ, काम करो। अंजलि को आने नहीं दिया गया। पायल ने दोनों का अंतिम संस्कार किया और उधार वाले पायल के पीछे पड़ गए।
अरे लड़की, तेरा बाप तो मर गया, अब हमारे पैसे तू देगी, जैसे भी करके।
भला भला मेरे पास इतने सारे पैसे कहाँ से आएँगे? थोड़ा तो समय दीजिए।
ठीक है, एक महीने का समय देते हैं। एक महीने के अंदर हमें पैसे चाहिए।
पायल पैसों के जुगाड़ करने में लग गई। वो एक फैक्ट्री में मजदूरी करने लगी और उधर दिन ब दिन रमेश की डिमांड बढ़ती गई।
ए अंजलि, मुझे पैसे चाहिए। पैसे दे।
भला मेरे पास पैसे कहाँ से आएँगे?
वो सब मुझे नहीं पता। दहेज के नाम पे कुछ नहीं दिया है तेरे बाप ने।
कुछ नहीं दिया। जो भी कुछ दिया उसे चुकाते चुकाते उन दोनों की जान चली गई।
तो मैं क्या करूँ? उन दोनों की जान इतनी सस्ती है तो? मुझे एक महीने के अंदर एक लाख रुपए चाहिए।
अंजलि भी चिंता में पड़ गई। उधर रमाकांत और बिमला की आत्मा स्वर्ग में पहुँची तो भगवान ने कहा,
तुम दोनों को फिर से धरती पर लौटना होगा। तुम दोनों की आत्मा अतृप्त है, लेकिन तुम दोनों मनुष्य रूप में धरती पर नहीं जाओगे, तोते के रूप में जाओगे। तथास्तु।
रमाकांत और बिमला तोता बनकर धरती पर आए। रमाकांत अंजलि के घर के बाहर आया और बिमला पायल के पास गई। दोनों तोते देखकर खुश हो गए। अरे वाह, ये तोता कितना सुंदर है। उधर पायल भी तोते को देखने लगी। रमाकांत ने अंजलि की और बिमला ने पायल की हालत देख ली और दोनों वापस एक दूसरे के पास आ गए। वो दोनों जंगल के एक तालाब के पास बैठकर एक दूसरे से बात करने लगे।
बिमला, अंजलि की हालत बहुत खराब है। उसका पति उससे पैसे माँगता है।
पायल की भी हालत बहुत खराब है, लेकिन हम उन दोनों की मदद कैसे करें? हमारे पास तो पैसे नहीं है। उधर हर रोज अंजलि के ऊपर अत्याचार होने लगा।
पैसे दे रही है ना मुझे?
मैं कहाँ से दूँगी पैसे?
तो ये ले।
रमेश अंजलि को बेल्ट से मारने लगा। उधर पायल को भी हर रोज कर्ज वालों की तरफ़ से थ्रेट मिलने लगी। दोनों बहनें परेशान हो गई। रमेश और जानकी अंजलि को पायल से मिलने नहीं देते थे। उधर रमाकांत और बिमला हर रोज अपनी बेटियों को मार खाते हुए देखते थे। इस तरह दिन बीत रहा था। एक दिन रमेश ने अंजलि को इतना मारा कि उसके सर से खून निकलने लगा। ये देखकर रमाकांत और सह नहीं पाया।
ये कैसे लोग हैं? हमारी बेटियों को कैसे मारते हैं? हे भगवान, हमें धरती पर भेज तो दिया, लेकिन हम हमारी बेटियों की मदद कैसे करें?
तभी उनके सामने भगवान आ गए और बोले,
जंगल में जो तालाब है, वो जादुई तालाब है। उसमें से तुम दोनों को हर रोज एक एक करके सोने का हार मिलेगा।
तुम दोनों उसी से अपनी बेटियों की मदद कर पाओगे।
ये बोलकर भगवान अदृश्य हो गए। रमाकांत और बिमला खुश हो गए। अगले दिन वो दोनों तालाब के पास गए और जाते ही देखा कि एक सोने का हार तालाब के पानी में तैर रहा है। रमाकांत ने वो हार लिया और अंजलि के पास चले गए। उसने खिड़की से अंजलि के कमरे के अंदर उस हार को गिरा दिया और फिर उड़ गया। अरे, ये तोता हार क्यों ले आया? इसे कैसे पता चला कि मुझे अभी पैसों की ज़रूरत है? अंजलि ने हार बेचा और सारा पैसा रमेश को दे दिया। रमेश भी चौंक गया।
अरे, अंजलि के पास अचानक इतने पैसे कहाँ से आ गए?
अगले दिन तालाब से हार लेकर बिमला पायल के पास गई। पायल ने भी हार बेचकर कुछ उधार चुका दिया। उधार वाले भी सोच में पड़ गए।
इसके पास कल तक तो कुछ नहीं था। आज अचानक कहाँ से पैसे मिल गए?
ऐसे ही दोनों तोते एक दिन अंजलि को और दूसरे दिन पायल को हार देते रहे। अंजलि और पायल भी सोच में पड़ गई कि ये दोनों तोते कौन हैं और वो उनकी मदद क्यों कर रहे हैं। उधर रमेश का लालच भी बढ़ता गया और दूसरी ओर उधार वालों का लालच भी बढ़ता गया। धीरे धीरे पायल ने हार बेचकर सारा कर्ज चुका दिया।
इस लड़की के पास ज़रूर कुछ ना कुछ सीक्रेट है, जहाँ से ये पैसे लाती है। वो सीक्रेट मुझे भी चाहिए।
उधर रमेश ने भी यही सोचा। रमेश ऑफ़िस जाने के लिए निकला, लेकिन ऑफ़िस नहीं गया। वो घर के बाहर छुपा रहा। उधर पायल के घर के बाहर उधार वाले भी छुपे रहे और दोनों ने तोते को हार लाते हुए देख लिया।
अरे, ये ये तोता कहाँ से हार ला रहा है? मुझे देखना होगा। मुझे भी अमीर होना है।
रमेश और जानकी ने तोते का पीछा किया और उधर से उधार वाले भी विमला का पीछा करते हुए तालाब के पास आ गए और सभी ने दोनों तोते को तालाब से सोने का हार लेते हुए देख लिया। सोने का हार तैर रहा है, इसका मतलब इस तालाब के अंदर कितना सोना होगा।
हाँ चलो माँ, सोना लेते हैं।
दोनों तालाब में कूद गए। कर्ज वाले भी तालाब में लालच के चक्कर में कूद गए, लेकिन तभी तालाब का पानी गर्म होने लगा।
अरे अरे बचाओ अरे बचाओ।
सभी चिल्लाने लगे और सब लोग लालच के चक्कर में उसी तालाब में जलकर मर गए। अंजलि और पायल को इंसाफ मिल गया। दोनों बहनें फिर से एक हो गईं। रमाकांत और बिमला दोनों के पास आए और दोनों के साथ ही रहने लगे। ऐसे ही वो सब खुशी खुशी जीने लगे। एक बार की बात है, भोपाल के नज़दीक एक छोटे गाँव में शांति नाम की एक औरत रहती थी। शांति की तीन बेटियाँ थीं। इस बात से शांति की सास कांता हमेशा दुखी रहती थी क्योंकि उसे लड़के की चाहत थी। कांता के दबाव के चलते शांति के पति सचिन ने निकिता नाम की औरत से दूसरी शादी कर ली थी ताकि घर में एक बेटा आ सके। निकिता बहुत ही बुरी और जालिम औरत थी। उसे शांति और उसकी तीनों बेटियाँ फूटी आँख नहीं भाती थी। दूसरी तरफ़ सचिन शांति को हमेशा महँगी महँगी साड़ियाँ लाकर दिया करता था। ये सब देख निकिता जल भुनकर राख हो जाती थी। ये सचिन जब देखो शांति के आगे पीछे लट्टू की तरह घूमते रहता है, लगता है इस शांति को रास्ते से हटाने का समय आ गया है।
फिर अगले दिन जब शांति किसी काम से बाज़ार की ओर जा रही थी, तभी निकिता तेज़ी से कार चलाते हुए उसे टक्कर मारकर चली जाती है। उस एक्सीडेंट में शांति बच नहीं पाती और तड़पते हुए अपना दम तोड़ देती है। शांति के मरने पर निकिता की खुशी का ठिकाना नहीं रहता। शांति की मौत के बाद निकिता को खुली छूट मिल गई थी। वो उसकी तीनों बेटियों पर जी भरकर अत्याचार करने लगती है। दूसरी तरफ़ शांति की आत्मा अपनी बच्चियों पर अत्याचार होते देख तड़प उठती है। ये डायन ये डायन मेरी बच्चियों को परेशान कर रही है, लेकिन मैं चाहकर भी कुछ नहीं कर पा रही। उसके बाद शांति मदद के लिए स्वर्ग में मौजूद देवता के पास जाती है। आखिर मेरा क्या कसूर था जो मुझे इतनी जल्दी मौत आ गई? मेरी तीनों छोटी बेटियाँ बहुत मासूम है। वो डायन निकिता उन पर अत्याचार करती है। भगवान दया करके मुझे मेरी बेटियों के पास वापस भेज दीजिए।
देखो, ये प्रकृति के नियम के विरुद्ध है। मैं तुम्हें वापस जीवन दान नहीं दे सकता, लेकिन हाँ, तुम्हारी ममता देखते हुए मैं तुम्हें एक महीने के लिए इंसान की बजाय एक चिड़िया का रूप दे सकता हूँ।
मुझे मंजूर है, मुझे मंजूर है भगवान। कम से कम अपनी बेटियों की मदद तो कर पाऊँगी। उसके बाद देवता अपनी शक्ति से शांति को एक चिड़िया के रूप में बदल देते हैं। वो चिड़िया इंसान और चिड़िया का मिला हुआ रूप थी। फिर एक दिन सचिन के पास एक वकील आता है।
देखिए, आपके पिता ने मरने से पहले अपनी सारी संपत्ति आपकी बेटियों के नाम कर दी थी। मैं सारे कागजात आपको सौंपने आया हूँ। ये लीजिए।
सचिन को कागज़ देने के बाद वकील वहाँ से चला जाता है। उधर जब ये बात निकिता सुनती है तो उसका खून खौलता है। मेरे बुढ़े ससुर ने सारी संपत्ति इन तीनों नालायकों के नाम कर दी। लगता है अब इन तीनों को भी मुझे रास्ते से हटाना होगा। फिर अगले दिन निकिता शांति की तीनों बेटियों को बहला फुसला कर एक पहाड़ की चोटी पर ले जाती है। निकिता माँ, आप हमें यहाँ क्यों लेकर आई हो? यहाँ पर एक जादुई चिड़िया रहती है, जो तुम तीनों को अपनी पीठ पर बिठाकर आसमान की सैर करवाएगी। चलो, तुम तीनों पहाड़ी से नीचे कूद जाओ, उसके बाद वो चिड़िया तुम्हें पकड़ लेगी और आसमान की सैर कराएगी। अरे वाह, तब तो बड़ा मज़ा आएगा। मैंने आज तक कभी जादुई चिड़िया नहीं देखी। इस तरह वो तीनों निकिता की बात में आकर पहाड़ी से छलांग लगा देती हैं, लेकिन तभी विशाल चिड़िया का रूप धारण किए शांति उड़ते हुए अपनी तीनों बेटियों को पकड़कर अपनी पीठ पर बिठा लेती है। <laughs> बहुत मज़ा आ रहा है। ये जादुई चिड़िया तो बहुत ही कमाल की है। हाँ दीदी, आसमान से धरती का नज़ारा तो बहुत ही सुंदर है। दूसरी तरफ़ ये सब देख निकिता की आँखें फटी की फटी रह जाती हैं। अरे, मैंने तो मनगढ़ंत कहानी बनाई थी, लेकिन यहाँ तो सचमुच विशाल चिड़िया आ गई। आखिर ये सब कैसे हो सकता है? उसके बाद शांति अपनी तीनों बेटियों को उनके घर पहुँचा देती है।
दूसरी तरफ़ निकिता तीनों बेटियों को मारने के लिए नया उपाय सोचने लगती है। पिछली बार तो तीनों को उस चिड़िया ने बचा लिया, लेकिन इस बार वो तीनों ज़िंदा नहीं बचेंगे। मैं आज ही जग्गा से मिलकर उन तीनों चुड़ैलों को मारने की सुपारी दे देती हूँ। फिर उसी शाम निकिता बदमाश जग्गा के घर पहुँच जाती है।
कहो निकिता, कैसे आना हुआ? बड़े दिनों के बाद आई हो। पिछली बार जब तुम्हें अपने बॉयफ्रेंड को मरवाना था, तब तुम मेरे पास आई थी। कहो, आज किसकी मौत का इंतज़ाम करना है?
मेरी सौतन की तीन बेटियाँ हैं, उन्हीं को खत्म करना है। बोलो, तुम ये काम कर पाओगे?
अरे ये कौन सी बड़ी बात है? जग्गा ने तो बड़े बड़े को लुढ़का दिया है। फिर वो तो तीन छोटी लड़कियाँ हैं। मैं तो उन तीनों की गर्दन किसी चूहे की तरह मरोड़ डालूँगा।
ठीक है, ये लो पैसे और कल मेरा काम हो जाना चाहिए। फिर अगले दिन शांति की तीनों बेटियाँ स्कूल की ओर जा रही थी, तभी रास्ते में उन्हें जग्गा मिलता है। जग्गा ने आइसक्रीम वाले का वेश बना रखा था।
अरे ये देख, मेरे पास तरह तरह के स्वादिष्ट आइसक्रीम है। क्या तुम तीनों आइसक्रीम खाना चाहोगी?
आइसक्रीम देख शांति की तीनों बेटियों के मुँह में पानी आ जाता है। <laughs> हाँ हाँ अंकल, हमें आइसक्रीम बहुत पसंद है। उसके बाद वो तीनों जग्गा की दी हुई आइसक्रीम खाने लगती हैं। आइसक्रीम खाने के बाद शांति की तीनों बेटियाँ बेहोश होकर ज़मीन पर गिर पड़ती हैं। उसके बाद जग्गा उन तीनों को आइसक्रीम की गाड़ी में डालकर वहाँ से दूर एक जंगल में ले जाता है। जंगल पहुँचने के बाद तीनों होश में आ जाती हैं। अरे, हम यहाँ कैसे आ गई?
<laughs> मैं तुम तीनों को जान से मारने के लिए यहाँ लेकर आया हूँ। चलो, मरने के लिए तैयार हो जाओ।
इतना कहकर जग्गा एक बड़ा सा चाकू निकाल लेता है। बचाओ बचाओ, कोई बचाओ हमें। हे भगवान, ये जालिम तो हमें जान से मार देगा। अब हमें कौन बचाएगा? <laughs> तभी अचानक शांति उड़ते हुए वहाँ आ जाती है।
अरे बाप रे अचानक इतनी बड़ी चिड़िया कहाँ से आ गई?
उसके बाद शांति जग्गा को अपने पंजों में जकड़ लेती है और उसे पास के तालाब में फेंक देती है। उस तालाब के अंदर मौजूद खतरनाक मगरमच्छ जग्गा पर हमला कर देते हैं।
अरे बचाओ बचाओ, कोई मुझे बचाओ। आ!
इस तरह सारे मगरमच्छ जग्गा को मारकर खा जाते हैं। उसके बाद शांति अपनी तीनों बेटियों को अपने घर पहुँचा देती है। दूसरी तरफ़ अपने कमरे में निकिता जग्गा के फ़ोन आने का इंतज़ार कर रही थी। अब तक तो जग्गा ने तीनों का काम तमाम कर दिया होगा। बस थोड़ी देर में वो फ़ोन करके मुझे खुशखबरी देगा। <laughs> लेकिन तभी दरवाज़ा खोलकर शांति की तीनों बेटियाँ घर के अंदर आ जाती हैं। उन तीनों को ज़िंदा देख निकिता के होश उड़ जाते हैं। फिर तीनों बहनें घर में मौजूद निकिता, सचिन और कांता को सारी बात बता देती हैं।
इस बार तो उस दयालु चिड़िया ने तुम तीनों को बचा लिया, लेकिन आगे से तुम तीनों संभल कर रहना और किसी भी अजनबी से कोई चीज़ मत लेना।
दूसरी तरफ़ निकिता मन ही मन चिड़िया को कोसना शुरू कर देती है।
पता नहीं उस चिड़िया का इन तीनों से क्या लगाव है। जब भी मैं इन्हें मारने की कोशिश करती हूँ, वो बीच में आ जाती है, लेकिन मैं भी हार नहीं मानने वाली। फिर एक दिन निकिता रसोई में जाकर तरह तरह के जहरीले पकवान तैयार कर लेती है। <laughs> इस खाने में मैंने ढेर सारा जहर मिलाया है। इन्हें खाते ही तीनों पानी भी नहीं मांगेंगे। <laughs> लेकिन दूसरी तरफ़ उस घर पर नज़र रख रही शांति सब कुछ देख लेती है। उधर निकिता शांति की तीनों बेटियों को टिफ़िन तैयार करके उन्हें स्कूल में भेज देती है। स्कूल में लंच के दौरान अपनी आदत के अनुसार तीनों बेटियाँ खाना खाने स्कूल के सामने वाले पेड़ के नीचे चली जाती हैं। तीनों अपना टिफ़िन खोलकर सामने रखती है कि तभी वहाँ शांति आ जाती है। शांति टिफ़िन का खाना खाने लगती है। लगता है इसे बहुत भूख लगी है। चलो अपना खाना इसे दे देते हैं। उसके बाद में तीनों अपने अपने टिफ़िन शांति की ओर बढ़ा देती है। देखते ही देखते शांति सारा खाना खाकर उड़ते हुए वहाँ से चली जाती है। उधर निकिता अपनी चाल पर बहुत खुश हो रही थी। <laughs> आज वो तीनों जहरीले खाने से बच नहीं पाएँगी। थोड़ी देर में उनके स्कूल से उनके मरने की खबर आने वाली है। <laughs> लेकिन जब शाम को शांति की तीनों बेटियाँ सही सलामत घर लौटती हैं तो उन्हें देख निकिता की आँखें आश्चर्य से भर जाती हैं। अरे, ये सब क्या है? आज भी ये तीनों ज़िंदा बच गई? फिर एक दिन किसी काम से विजय को अपनी माँ के साथ शहर जाना पड़ता है। आज बिल्कुल सही मौका मिला है। आज मैं इन तीनों को अपनी आँखों के सामने जलाकर मारूँगी। देखती हूँ वो चिड़िया इन्हें कैसे बचाती है। उसके बाद निकिता एक कमरे में चारों तरफ़ पेट्रोल छिड़क देती है। उसके बाद वो तीनों बहनों को उस कमरे के अंदर बंद करके आग लगा देती है। आग आग, निकिता माँ निकिता माँ, हमें यहाँ से बाहर निकालो। बचाओ बचाओ, कोई बचाओ हमें। तभी वहाँ शांति उड़ते हुए आ जाती है। शांति चोंच को लंबी करके दीवार पर मारना शुरू कर देती है। देखते ही देखते दीवार टूट जाती है। उसके बाद शांति अपनी तीनों बेटियों को सही सलामत कमरे से बाहर निकाल लेती है। ये सब देख निकिता अपना आपा खो बैठती है। उसके बाद वो एक बड़ा चाकू उठाकर चिड़िया बनी शांति को मारने के लिए आगे बढ़ती है। कौन है तू? और तुझे इन तीनों से क्यों हमदर्दी है? तेरी वजह से मैं अपने मकसद में कामयाब नहीं हो रही, लेकिन आज मैं सबसे पहले तेरा खात्मा करूँगी। उसके बाद निकिता शांति पर हमला करने लगती है, लेकिन शांति अपने मुँह से आग उगलना शुरू कर देती है, जिस वजह से निकिता का शरीर जलने लगता है। अरे अरे मर गई रे, मर गई, मेरे शरीर में आग लग गई, अरे कोई बचाओ मुझे, ओह, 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 मदद करो। लेकिन निकिता बच नहीं पाती और देखते ही देखते वो जलकर राख के ढेर में बदल जाती है।
दूसरी तरफ़ एक महीना भी पूरा हो चुका था। शांति के चिड़िया का रूप त्यागने का समय आ चुका था। जाओ बेटियों, अपना जीवन जियो, अब तुम्हें कोई परेशान नहीं करेगा। मैंने मैंने अपना माँ का फ़र्ज़ पूरा किया, लेकिन अब मेरा समय हो गया है जाने का। मेरी प्यारी बेटियों, अपना ख्याल रखना। फिर अचानक शांति वहाँ से अदृश्य हो जाती है। उस दिन के बाद से शांति की तीनों बेटियों के जीवन में कभी कोई परेशानी नहीं आती और वो तीनों हँसी खुशी अपना जीवन जीने लगती हैं। तो देखा आपने, एक माँ की ममता में कितनी शक्ति होती है। माँ की ममता के आगे दुनिया की बड़ी से बड़ी बुराई हार मानने पर मजबूर हो जाती है।
दोस्तों, आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।